700 से जादा किसानों की शहादत होने पर इस देश के प्रधान मंत्री ने कहा था मुझे क्या मेरे लिए थोड़ी मरें सच कहा था मोदी जी में आपकी वज़े से मरे थे आपके लिए नहीं आपकी वज़े से मरे थे आपके एहिंकार की वज़े से मरे थे, आपके हट की वज़े से मरे थे, आपके कारण 700 से ज़ादा किसानों की शहादत हुई थी और वो सलसला अब फिर से शुरू हो गया पहले ज्यान सिंग, फिर मंजीत सिंग, अब पंजाब के 21 वर्ष ये शुब करण सिंगी हर्याणा की निरंकुष बरबर पुलीस की गोली से हत्या हो गई किसके मत्य मढ़ा जाएगा ये, कब पेट भरेगा आपका, कब मन भरेगा, कितने नौजवानों की शहादत और होगी, कितने किसान और बढ़ी होंगे जब आपके कलेजे को ठंड़क पहुँचेगी क्या मांग रहे हैं ये किसान, जो आपने वादा किया था उसी की तो पूर्ती मांग रहे हैं, वही तो कह रहे हैं जो आपने कहा था आप कर देंगे आजसे दो साल पहले लेकिन आपने आज तक किया नहीं कौन है ये किसान वो निहत्थे लोग जो दिल्ली आना चाहते थे दिल्ली जिसको आपने अपनी बपौती समझ के हर रास्ता बंद कर दिया कौन है ये निहत्थे किसान जो धर्ती का कलेजा फाड़कर जाड़ा गर्मी बरसात ओले आंधर आतप में कौन है ये किसान ये वो निहत्थे लोग जिनके बच्चे जिनके लड़के सरहद पे हमारी सुरक्षा करते है और जब उनका शव आता है शहादत के बाद तो तिरंगे में लिपट कर आता है 200 से जादा किसान घायल हुएं आभे दरजल से जादा किसानों की आपकी रोषणी आपकी पुलीस की छरों की वज़े से चली गई कितने ही किसानों को सर पे चोटे आइए आपकी बरबर पुलीस ने खुसकर उनके टेंटम की रहने की जगहें फार दानी तोड़ दानी क्या मिल रहा है आपको कहां से आती है तनी बरबरता ये दुश्मन है आपके ये ये आटिट्यूट तो आपको दिखाना था चाइना और पाकिस्तान को जहां पर आपके मुझ से नाम नहीं निकलता है चीन का अपने देश के किसानों के साथ इस तरह दुश्मनी कौन निभाता है आसुग्यास के गोले ड्रोन से देख देख के कौन फिकता है कौन सीमेंट की चक्तानों को वहां लगा देता है कौन कीले गार देता है और हर वो आवाज जो किसानों के लि किलाफत करता है सत्पाल सिंग एक और किसान का बेटा खड़ा हुआ आँख में आख डाल कर उसने सत्य क्या दिखाया आपको उसके घर रेड करा दी क्यों कराई रेड आपने तो उनको गवर्नर बनाया था असलियत यह है कि आपके मन में इस देश के अन्यदाता के लिए रत् असलियत यह है कि यह देश सब देख रहा है इस देश में जिसने अन्यदाताओं से बैर मोल लिया है वो जीदा कभी नहीं है याद नहीं है कैसे घुटने टिकवा दिये थे इनी किसानों ने और कैसे नाकरगर के आपको अपने तीनों काले कानून वापस लेने पड़े थे अन्यदाता इस देश की आत्मा है हर कुरूर तानाशा को लगता है कि वजए है लेकिन हर कुरूर तानाशा डरपोक है आप डरपोक है आप डरते हैं मोदी जी इन किसानों से और इसलिए डरते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि ये निहत्थे लोग जब उठ खड़े होते हैं सीना तान कर गोली खाने को तो ये बड़े बड़े ताना शाहों को उठा कर और उखार कर फेक देते हैं